Hello everyone, welcome to Currentpur. तो आज के Daily Current Affairs की सीरीज में हम लोग देखेंगे 17 सितंबर 2023 के Current Affairs को। वीडियो में एंड तक बने रहें। वीडियो का एंड में 16 सितंबर 2023 के Current Affairs का हम लोग रिवीजन करेंगे और ये Current Affairs आपके आने वाले सभी कॉम्पिटेटिव एग्जाम के लिए काफ़ी हेल्पफुल होने वाले हैं। तो अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें, बेल आइकन को प्रेस कर लें ताकि वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। तो चलिए देखते हैं आज का Current Affairs. क्वेश्चन है पहला कि हाल ही में तुर्की की सबसे ऊंची चोटी माउंट अरारत को फतह करने वाली भारतीय पर्वतारोही लक्ष्मी झा का संबंध किस राज्य से है? आंसर है ऑप्शन सी, बिहार से। हाल ही में तुर्की की सबसे ऊंची चोटी माउंट अरारत को फतह करने वाली पर्वतारोही लक्ष्मी झा को 16 सितंबर 2023 को दिल्ली में सम्मानित किया गया। लक्ष्मी झा को भारत के स्वाधीनता दिवस के दिन 15 अगस्त को इस चोटी पर तिरंगा फहराना था, लेकिन वहां मौसम खराब होने के कारण उन्हें 18 अगस्त को यह मौका मिला और उन्होंने इसी दिन तुर्की की इस चोटी पर तिरंगा फहराया। तुर्की की 16,854 फीट ऊंची इस चोटी को फतह करने वाली लक्ष्मी झा बिहार के सहरसा जिले की निवासी है, जो किलिमंजारो चोटी को भी फतह कर चुकी है। वित्तीय समावेशन के लिए चौथी जी ट्वेंटी वैश्विक साझेदारी जी पी एफ आई बैठक 14 से 16 सितंबर 2023 को कहां आयोजित किया गया? आंसर है ऑप्शन ए, मुंबई में। वित्तीय समावेशन के लिए चौथी जी ट्वेंटी वैश्विक साझेदारी बैठक मुंबई में 14 से 16 सितंबर 2023 तक आयोजित की गई। तीन दिवसीय बैठक में जी ट्वेंटी जी पी एफ आई प्रतिनिधियों ने ऊर्जाशील विकास, उपभोक्ताओं को डिजिटल वित्तीय साक्षरता और उपभोक्ता सुरक्षा तथा जी पी एफ आई के डिजिटल वित्तीय समावेशन और एम एस ई वित्त जैसे प्रमुख प्राथमिकता वाले क्षेत्रों के माध्यम से सशक्त बनाने पर चर्चा की गई। निम्नलिखित में से किसके द्वारा 16 सितंबर 2023 में बिहार के अररिया में Land Ports Authority of India की जोगबनी इंटीग्रेटेड चेक पोस्ट पर 27 करोड़ रुपए की लागत से नवनिर्मित आवासीय भवनों का उद्घाटन किया गया? आंसर है ऑप्शन बी, केंद्रीय गृह एवं सहकारिता मंत्री श्री अमित शाह के द्वारा। केंद्रीय गृह एवं सहकारिता मंत्री श्री अमित शाह ने 16 सितंबर 2023 को बिहार के अररिया में Land Ports Authority of India की जोगबनी इंटीग्रेटेड चेक पोस्ट पर 27 करोड़ रुपए की लागत से नवनिर्मित आवासीय भवनों का उद्घाटन किया। दुनिया के सबसे बड़े प्रदर्शनी केंद्र इंडिया इंटरनेशनल कन्वेंशन और एक्सपो सेंटर यशोभूमि का निर्माण कहाँ किया गया?
आंसर है ऑप्शन डी, द्वारका, दिल्ली में। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी 17 सितंबर 2023 को दिल्ली के द्वारका में इंडिया इंटरनेशनल कन्वेंशन और एक्सपो सेंटर यशोभूमि राष्ट्र को समर्पित करेंगे। यशोभूमि में विश्व स्तरीय बैठक, सम्मेलन और प्रदर्शनियों की मेजबानी की जा सकेगी। यह दुनिया की सबसे बड़ी सम्मेलन और प्रदर्शनी सुविधा स्थलों में से एक है। तिहत्तर हजार वर्ग मीटर से अधिक क्षेत्र में बने कन्वेंशन सेंटर में पंद्रह कन्वेंशन रूम हैं। इसमें मुख्य सभागार, भव्य बाल रूम, बॉल रूम और ग्यारह हजार प्रतिनिधियों को रखने की कुल क्षमता वाले तेरह बैठक कक्ष शामिल हैं। कन्वेंशन सेंटर में देश का सबसे बड़ा एलईडी मीडिया स्क्रीन है। वर्ष 2023 के लिए नोबेल पुरस्कार विजेताओं की इनामी राशि को बढ़ाकर कितना कर दिया गया है? आंसर है option B, 11 million Swedish crown. Nobel Foundation ने पहले के सालों के मुकाबले हर कैटेगरी में पुरस्कार राशि में एक मिलियन स्वीडिश क्राउन की वृद्धि कर इसे 11 मिलियन स्वीडिश क्राउन कर दिया गया है। नोबेल फाउंडेशन के अनुसार इस वर्ष में पुरस्कार विजेताओं को एक करोड़ दस लाख स्वीडिश मुद्रा क्राउन दी जाएगी, जो लगभग आठ करोड़ दस लाख रुपए के बराबर है। हाल ही में अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट परिषद आईसीसी द्वारा जारी पुरुष वनडे रैंकिंग में निम्नलिखित में से किस देश को शीर्ष स्थान हासिल हुआ है? आंसर है ऑप्शन ए, ऑस्ट्रेलिया को। 15 सितंबर 2023 को जारी आईसीसी वनडे रैंकिंग में ऑस्ट्रेलिया 115 रेटिंग के साथ पहले नंबर पर बना हुआ है। यहाँ पे देख लीजिए 115 रेटिंग के साथ पहले नंबर पर ऑस्ट्रेलिया है और दूसरे नंबर पर है पाकिस्तान, इसकी भी रेटिंग 115 है, 115 रेटिंग के साथ दूसरे स्थान पर। और भारत का स्थान देखा जाए तो भारत का स्थान 114 रेटिंग के साथ तीसरे स्थान पर है। चौथा स्थान इंग्लैंड का है और पांचवा स्थान है दक्षिण अफ्रीका का। फिर यहाँ बैट्समैन रैंकिंग में देखेंगे तो बैट्समैन रैंकिंग में पहले स्थान पर आठ सौ तिरसठ रैंकिंग के साथ पाकिस्तान के खिलाड़ी बाबर आजम हैं और दूसरे रैंक में सात सौ उन, सात सौ उनसठ रेटिंग के साथ भारत के खिलाड़ी शुभमन गिल हैं। माताओं, किशोर लड़कियों और बच्चों को पोषण संबंधी जरूरतों को पूरा करने के लिए मुख्यमंत्री संपूर्ण पुष्टि योजना किस राज्य सरकार द्वारा शुरू किया गया? आंसर है ऑप्शन डी, ओडिशा के द्वारा। ओडिशा के मुख्यमंत्री नवीन पटनायक ने माताओं, किशोर लड़कियों और बच्चों जैसे लोगों की पोषण संबंधी जरूरतों को पूरा करने के लिए राज्य में मुख्यमंत्री संपूर्ण पुष्टि योजना शुरू की है, जिसका उद्देश्य कुपोषण से निपटना और ओडिशा में सबसे कमजोर समूहों, माताओं, किशोर लड़कियों और बच्चों को पोषण संबंधी कल्याण में सुधार करना है। विश्व ओजोन दिवस किस तिथि को मनाया जाता है?
आंसर है ऑप्शन सी 16 सितंबर को। ओजोन परत के संरक्षण के लिए जागरूकता में अभिवृद्धि के लिए प्रत्येक वर्ष 16 सितंबर को विश्व ओजोन दिवस के रूप में मनाया जाता है। विश्व ओजोन दिवस 2023 का विषय मॉन्ट्रियल प्रोटोकॉल, ओजोन परत को ठीक करना और जलवायु परिवर्तन को कम करना है। Montreal protocol fixing the ozone layer and reducing climate change है। 14 अगस्त से 1 सितंबर 2023 तक आईएसएसएफ राइफल और पिस्टल निशानेबाजी विश्व कप 2023 का आयोजन किस शहर में आयोजित किया जा रहा है? आंसर है option B Rio de Janeiro में। भारत के किस प्रौद्योगिकी संस्थान ने हाल ही में मिट्टी के कटाव की पहली राष्ट्रीय स्तर की मैपिंग प्रस्तुत की है? आंसर है ऑप्शन बी आईआईटी दिल्ली ने। भारतीय प्रौद्योगिकी संस्थान आईआईटी दिल्ली के शोधकर्ताओं ने मिट्टी के कटाव का राष्ट्रीय स्तर पर मानचित्र विकसित किया है। इस अध्ययन में देखा गया कि सबसे अधिक मिट्टी के कटाव वाले 50 जिलों में से 29 उत्तर प्रदेश में और 13 बिहार, 3 गुजरात, 2 हरियाणा में, 2 राजस्थान और 1 पंजाब में है। इसे देश में अपनी तरह का पहला शोध बताया जा रहा है। तो चलिए अब रिवीजन करते हैं हम लोग पिछली वीडियो का। क्वेश्चन है पहला कि किस विभाग ने मंत्रालयों विभागों की श्रेणी में प्रथम प्रतिष्ठित राजभाषा कीर्ति पुरस्कार 2022-23 प्राप्त किया? तो पेंशन और पेंशन भोगी कल्याण विभाग ने। किसने 13 सितंबर 2023 को digital platform skill India digital SID launch किया? तो केंद्रीय शिक्षा और कौशल विकास मंत्री धर्मेंद्र प्रधान ने। International organisation of legal metrology OIML प्रमाण पत्र जारी करने वाला दुनिया का तेरहवां देश कौन बना? तो ये बना भारत। अंतर्राष्ट्रीय लोकतंत्र दिवस प्रतिवर्ष कब मनाया जाता है? तो ये 15 सितंबर को मनाया जाता है। मध्य मध्य सितंबर 2023 में भारत के किस राज्य में निपाह वायरस संक्रमण का मामला देखने को मिला? तो केरल में। भारत की किस प्रमुख एयरलाइन ने प्रोजेक्ट अभिनंदन की शुरुआत की है? तो एयर इंडिया ने। संस्कृति मंत्रालय कितने कलाकारों को वर्ष 2023 में संगीत नाटक अकादमी पुरस्कार से सम्मानित करने की घोषणा की है? तो चौरासी कलाकारों को। भारत में हर साल किस तिथि को अभियंता दिवस इंजीनियर्स डे मनाया जाता है? तो ये मनाया जाता है 15 सितंबर को। कौन सा देश हाल ही में यूरोपीय संघ के विज्ञान अनुसंधान कार्यक्रम होराइजन यूरोप में पुनः शामिल हो गया है? तो ये है यूके। हाल ही में किसे life time achievement award academia पुरस्कार से सम्मानित किया गया है? तो प्रोफेसर नजमा अख्तर को। सितंबर 2023 में जारी किया गया ग्लोबल लीडर्स की लेटेस्ट अप्रूवल रेटिंग लिस्ट में दुनिया के सबसे लोकप्रिय नेता की सूची में शीर्ष स्थान हासिल किया है किसने? तो नरेंद्र मोदी ने।
नरेंद्र मोदी के बाद लिस्ट में स्विट्जरलैंड के राष्ट्रपति एलन बर्सेट चौंसठ प्रतिशत अप्रूवल रेटिंग के साथ दूसरे स्थान पर और मैक्सिको के राष्ट्रपति एंड्रेस मैनुअल लोपेज ये इकसठ प्रतिशत अंक के साथ तीसरे स्थान पर हैं। तो अब हम लोग आंसर देखेंगे पिछली वीडियो में पूछे गए क्वेश्चन का। क्वेश्चन था कि राष्ट्रपति ने 13 सितंबर 2023 को किस राज्य में राष्ट्रीय ई विधान एप्लीकेशन नेवा का उद्घाटन किया? तो आपका आंसर है गुजरात में। और अब आज का सवाल, किस भारतीय महिला क्रिकेट खिलाड़ी को 2023 टाइम 100 नेक्स्ट की सूची में शामिल किया गया है? तो आपके पास ऑप्शन है शेफाली वर्मा, रानी रामपाल, स्मृति मंधाना या फिर हरमनप्रीत कौर। आप अपना आंसर कमेंट बॉक्स में दें। वीडियो पसंद आया तो लाइक करें और हमेशा की तरह अपने दोस्तों के साथ शेयर जरूर करें। धन्यवाद।